hello friends, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि थ्रेड टेंशन को कैसे टाइट किया जाता है, कैसे फिक्स करते हैं। अगर आपका थ्रेड टेंशन ढीला हो गया है या निकल गया है तो इसे लगाना हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम थ्रेड टेंशन को बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद ये जो दो पेंच हैं इन्हें भी हम निकाल लेंगे। तो ये मैंने एक पेच निकाल लिया है, अब एक और पेच को भी निकाल लेंगे। आप पेचकस से इन्हें निकाल ले दोनों को। तो दोनों पेच हमारे निकल गए हैं और थ्रेड टेंशन भी निकाल लिया गया है। तो अब हम इसके अंदर से एक और पार्ट निकलेगा, इसे निकाल कर हम इसके अच्छे से सफाई कर लेंगे। कचरा वगैरह जम जाता है, फंस जाता है, तो इसे हम पहले साफ़ कर लेंगे। तो इसे आपको अच्छे से साफ़ करना है पहले, उसके बाद हम इसे कसेंगे। आप देख सकते हैं ये अंदर से ऐसा दिखता है। अब हमें बड़े वाले होल को अंदर की साइड रखना है और जो एक होल है छोटा वाला उसको हमें बाहर की साइड रखना है और इस पार्ट को हम अंदर डाल देंगे पहले। उसके बाद हम थ्रेड टेंशन को भी अंदर डाल देंगे। उसके बाद हम इन दोनों पेंच को कस देंगे। जो थोड़ा लंबा पेच है उसको हमें इस वाले होल में कसना है और एक थोड़ा छोटा पेच है उसको आगे वाले होल में कसना है। थ्रेड टेंशन को अच्छे से दबा करके अंदर की साइड दबा करके इस प्रकार पकड़ लेंगे। उसके बाद हम पेंच को कसेंगे। इस प्रकार से हम दोनों पेच को कस देंगे तो हमारा थ्रेड टेंशन टाइट हो जाएगा, बिल्कुल अच्छे से कसा जाएगा। तो silai machine से रिलेटेड, सिलाई मशीन से रिपेयरिंग वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। और यदि आप घर बैठे सिलाई सीखना चाहते हैं, अपने पैसे बचाना चाहते हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियोस को देखें। इसमें मैं आपको पूरी सिलाई करना सिखाऊंगी। धन्यवाद दोस्तों।